चंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिट्टी कहां की होना चाहिए, किस जगहां पर बनाना चाहिए, मिट्टी में कैसा जल मिलाना चाहिए, जब शिविलिंग का निर्मान करें, चंकर के शिविलिंग को जब बनाए, तो सबसे पहले कैसे बनाए, उस तक का विधान शिव महापुराण में और लिंग पुराण में कहा गया महाराज कहा क्यारे की मिट्टी हो क्यारा मतलब समझियेगा जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो ऐसी जगहां का कोई भाग मिट्टी का लाया जाए जहां कोई गंदगी ना करें यह महापुरान की कथा कहती है देखो पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कथाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मट्टी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मट्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तैयार करा जाए उसक क्यारे की मिट्टी मतलब जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो एसी जगा की मिट्टी को लेकर जाए और मिट्टी को लाने के बाद थोड़ा पानी का सीचन कर दें अर्थात घर में लाएं तो उससे पहले मिट्टी को पवित्र करें अपने घर में गंगा जल रखाओ सरीयू जी का जल रखाओ उससे मिट्टी का सीचन कर देए मानलो अगर यह जल नहीं भी है तो जल के अंदर थोड़ा सा इत्र डालकर मिट्टी का सीचन कर देए अगर इत्र भी नहीं है तो जल के अंदर थोड़ा सा दूद डालकर मिट्टी का सीचन कर दोद भी नही है तो एक बेल पत्री जल के अंदर डाल कर उस पानी का सीचन बेल पत्र भी नहीं है पीपल का पत्ता डाल कर उसका सीचन कर दें पर मिट्टी पर घर में लाते देमादेनने जिश धिन घर में मिट्टी कि लेखर आए हो सिधिन अ है इब ले अत्र est memorize यो 15 आसे पमयाह बनाओ हम और दून बनाओ दो तीन देन बाद बनाओ और उस्समय पर मिट्टी का सउच्चन उसमयोच जारा कि पिर का जिस दिन शिवलिंग का निर्मान करो उस दिन प्रातहा में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म महोरत में मिट्टी को गला दो किस पानी से गलाना है उसका भी प्रमान को उसका भी सास्त्रवन्ण करा किस जल से गलाया जा चियो महापुरान की कथा कहती है अगर आपको आज शिवलिंग का निर्मान करना है शाम को आप शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो तो अपने पानी का जो मटका होता है हंडा होता है रसोई घर में जहां पानी भर कर रखते हो उसके नजदीक में एक कलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को लेकर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा, दो गंटा, तीन गंटा, पंदरा मिनिट, बीस मिनिट पर वो पानी वहां रखा होना चीए रसोई घर में अन्पूर्णा का निवास होता है, परिंडे के पास पित्रों का निवास होता है, अन्पूर्णा पित्र सब रसोई घर के भीतर दिराजमान होते हैं। जब मट्टी के चूले होते थे जब चूला बंद होता था तो उसको गीला करकर गोवर को या पानी में उसको गीला करकर एक कपड़े को गीला करकर पूरे चोके को रसोई घर को पोचा जाता था मिट्टी का होता था तो भी उसको पोटा लगाते था सहरansa, पोष्ट हैं तो पहला क्रम है पार्थीव शिवलिंग का निर्वान सावन के महीने में अगर आप शिवलिंग बनातें सुंबार को शिवलिंग बनाते हैं तो नियम ध्यान दखियेगा लिंक पुराण से है है इसका नियम ध्यान अम क्या करना है मिट्टी को लाना है जलका चीटा देना चीटा जरूर देना है घर में लेकर आए और जलका चीटा होना जरूर है दो दिन तक तीन दिन तक मिट्टी रखी हुई है और उसके बाद अगर आपने पानी का चीटा नहीं दिया है और आपने डारेक्ट मिट्टी को ग बनाओ, दो दिन बाद बनाओ, शिवलिंग जब बनाओ, तब उस मिट्टी को जो कलश आपने रसोई घर में रखा है, चावल का दाना रखकर पिलेट के उपर, अर्थात उस कलश का जल उस मिट्टी में थोड़ा सा डाली है, क्यों डाला जाता है, उसका भी भाव बर्णन कि अब भविष्य पुराण, इसकंद पुराण और अगनी पुराण इन तीनों से ले लिया गया, बनन किया गया, जब उस कलश का जल हम डालते हैं, तो उस कलश में पित्रों का भाव आजाता है, अनपूर्णा का भाव आजाता है, घर में लच्छमी का भाव आजाता है, गंगा, यम, ना, सर्यू, सरस्वति, ये 33 पुटी देउता में तो इन सब का आनंद उस से जल में जाता है, और गो जल जब हम मिक्टी में मिलाते हैं, तो मिक्टी पवित्र हो जाती है, स्वयम, केलाश, अधिपती क्यों, सिकार करने के लाएक हो जाती है, निर्मित करने के लाएगों कि अब शिवलिंग का निर्मान अब शिवलिंग का निर्मान कैसे करना मिट्टी में रगाला दिया पानी में सबसे पहले शिवलिंग बनने से पहले पात्र जो पात्र जो होता है उसके नीचे बेलपत्र लखी द्युक्त शनकर को झेंड नेम्ह동 पात्र जिस पें झेला आजाये स्वयम गंगाव शिवकी जटामेम और आप शंकर के शीवलिंग निर्मान कर रहे हैं कोई साध्रण नहीं हो सकता आप विदेश्वार सहीता के अंतरगत पड़ें कि ब्रह्मा रोविष्णु ब्रह्मा ऊपर जा रहा है भगमान विष्णु नीचे जा रहा है तो पता नहीं कर पर है कि यहां चरण कहां पर है उसको जानी नहीं पर बस एक बेल पत्र साधर्ण भाव में बेल पत्र भी सीधावाद और इस बेल पत्र की जो डंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है थाली के अंतरगत जब आप शिवलिंग का निर्मान करें उत्तर इसके उपर जो गलाई हुए मिट्टी है वो डाल दीजिए और डालने के बाद सबसे पहले शि इस शिवलिंग के पास में ओर मिट्टी डाल ली जिए फिर जलाधारी का निर्मान करें शिवलिंग जलाधारी निर्मित हो गई शंकरजी का संपून परिवार्ण शिविलिंग में रहता है आपको पहले भी का भगवान भूत अधिपती, भूत एश्वर, भगवान शिव का संपूर्ण परिवार शिविलिंग में, पहले भी तथा में कहा, आज फिर आपको बर्णन कर देते हैं, जैसे ये जलाधारी है गोल, ये चरण है, ये शिविलिंग है, ये जो गोल भाग है, जहां पर भगवान शंकर का शिविलिंग रखा है, ये पारवती जी का हस्त कमल है, जहां से पानी नीचे गिर रहा है, इसके राइट भाग में श्री गणेज जी का स्थान, लेवत भाग में श्री कारती के जी का स्थान, बीच में जो एक मोटी सी लाइन होती है, जलाधारी में, वो पारवती जी के सुन्दर पुत्री अशुक सुन्दरी का स्थान शंकर जी के ऊपर तिकोणी रखी रेती है उसके ऊपर से जल बूंद बूंद नीचे गिरता है यह आप कलस से जल चड़ाते हो या आप स्रंगी से जल चड़ाते हो तो यह जो पानी गिर रहा है यह संकर भगवान की पा जली और देव यह संकर जी की पांच बेटियां और पार्वती अर्थात शिव जी के परिवार में आपको गनेजी की पूजन अलग करने जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी संकर के परिवार में पार्वती जी की पूजन अलग करने की जरुवत नहीं पड़ेगी कार्थी के की पूजन अलग जाकर करने की जरुवत नहीं है संकर का परिवार संकर के शिवलिंग के साथ में उस जलाधारी में संपूर्ण परिवार संकर का विराज माने संपूर्ण पर पूरा परिवारे महाराज, फिर वोई बात आई, ध्यान दीजेगा, जिस व्यक्ति को नींद ना आवे, रातरी को सोते समये, टेबलेट खाने की जरुवत नहीं, संकर भगवान की पाँच पुत्रियों का नाम लीजिए, जया, हाथ में जल लो, पलंग पर बेठो, जल हाथ म पुत्रियां हैं, जो निंदरा देवी को लेकर आती है, और हमें विश्राम का आनंद सुप्रदान करती है, हमारे नैनों पर विराज़मान जोएते हैं, हाँ, यदि विवाह नहीं हो रहा है, साधी नहीं हो रही है, बहुत समय से लगन देख रहा हो, साधी नहीं हो रही, बहुत समय से परिशान हो गए, कि विवाई नहीं हो रहा, हम तो टेंशन में पढ़ गए, लड़की 18 साल, 30 साल का लड़का हो गया, विवाई नहीं हो रहा, कुछ मत करो, अश्टमी तिथी आए, तो असुक सुंदरी वाली जो जगा है, वहाँ पर हल्दी की साथ बिंदियां लगा दो, लड़का लड़की का हाथ उस बिंदी पर रगवा दो, उसका नाम गोत्र बोलो, उसी हल्दी में उसके हाथ पीले करवा दो, और पीपल के पेड़ पर उस हाथ के पाथ चापे पढ़वा दो, तीन महिने में विभापक्का हो जाता है मारग हुआ इतना अशुक सुंदरी के उस हल्दी का इतना प्रमान है थीन इतना प्रमान है महराज बगवान शिव की आरादना का कोई साधर ना है निर्मित करा शिलिंग। एक बार सब जितने भी उति पर बेटें हैं संभू कमे कथा सुन रहा हैं । हैज्ट उट पर सुन रहे हैं एक बार साथ में समझें वापिस निर्मानों को शिलिंग के निर्मान को मिट्टी लाए स्वच जगा की जल का छीटा दिया रखा जब शिविलिंग बनाया तो एक कलश पानी पहले से दो गंटा आदा गंटा पंदा मिट बीस मिट पहले उसको रख दिया उसी पानी से उसको गीला करा गीला करने के बाद उसका निर्मांड सबसे पहले बेल पत्री बेल पत्री के उपर मिट्टी मिट्टी के उपर रख कर शिविलिंग का निर्मांड फिर जलाधारी का निर्मांड और शिविलिंग का निर्मांड पून होने के बाद में फिर बाबा का सुन्दर भाव से अफ्षंगार करें अभिशेक करें उजन करें और एक पातियाद र आत्री का दिन है तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो हर्ताली का तीज का दिन है पूरी रात रख सकते हो बड़ी तीज है छोटी तीज है आप शिवलिंग बनाए हो तो आप पूरी रात रख सकते हो विशेश कोई उस सब है स्रावन का महिना है पूरी रात रख सकते हो पर बाकि के समय अगर आप शिवलिंग का निर्मान करें तो इसको सूर्यस्त होने के पहले आप उसको नडी में जल में जलाषय में विसर्जन B बहुत ध्यान दीजेगा विसर्जन करते समय जब आप विसर्जन करें पानी में अपने पात्र को शिविलिंग को जब छोड़ें उस समय पर ध्यान दीजेगा कि शिविलिंग की जो जल की धार है जिसका उत्तर की और जो जल की धार होती है विसर्जन करते समय वो जल की धार अर्था वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और ठाली इस तरह से पकड़ें कि वो भाग हमको जब डालें तो भाग हमको दिखे थोड़ा सनन जा रहा है पानी में डालते समय और जब वो थो करते हैं पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करना और उसकी अराधना करना उसकी अराधना करना कई लोग करते हैं बना भी लेते हैं पूजन भी करते हैं और कई बार करते हैं हमारा काम नहीं तो उसमें भगवान का दोश नहीं है दोश अपना देखो आप आये नहीं सुबा हो गई मेरी पूजा की ठाली धरी की धरी रहे गई क्यों नहीं आये किस लिए नहीं वो हमें देखने